आप चिंता ना करो मेरे बच्चे, मैं आपके साथ बैठा हूं, मैं आपके साथ हूं। मैं एक महीना लेट जरूर हुआ हूं, क्योंकि मैं इसलिए लेट हुआ था क्योंकि मैं चाहता था कि Dropper और प्लस टू दोनों इकट्ठा पढ़े, इसलिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन थोड़ा सा लेट जरूर हुआ, लेकिन सिलेबस तो सबसे पहले हम ही खत्म कर रहे हैं। याद रखना, जिस बच्चे का क्लास नोट्स जितना ज्यादा अच्छा होता है वो उतना ही स्ट्रांग तरीके से उसका सिलेक्शन होता है, क्योंकि और मेरा डिपेंड कर लो और पहले ही बोल रहा हूँ है औकात एग्जाम की, तो उसमें से बाहर पूछ के दिखा। तो मेरे प्यारे बच्चों, जिस सीरीज का इंतजार था वो सीरीज लेकर के मैं आ गया। मैं आपका अपना jha sir, कई दिनों से आप कमेंट्स करते रहे कि jha sir आपने जो स्ट्रेटजी वीडियो दिया था NEET 2024 के लिए, ये तो कमाल हो गया, एग्जैक्टली के एग्जैक्टली सेम चीजें पूछे गए थे, कई बच्चों का सिलेक्शन हो गया, कई बच्चे का सिलेक्शन नहीं हो पाया। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको साथ देने के लिए, हर पल साथ देने के लिए, हर वक्त साथ देने के लिए, पूरे सेशन साथ देने के लिए मैं आपके साथ आ चुका हूं और एक नया सीरीज लॉन्च करने जा रहा हूं। आज से आज से एक नया सीरीज लॉन्च करने जा रहा हूं जिसकी सारी स्ट्रेटजी, सारी की सारी शेड्यूल्स मैं आज आपको बताऊंगा कि हमें कैसे कैसे पढ़ना होगा, हमें कैसे कैसे पढ़ना होगा, क्या क्या चीजें पढ़ना होगा कि हम क्वालिफाई कर जाएं। तो मेरे बच्चे, मैंने बहुत रिसर्च किया, तो मैं अब एक बैच का नाम क्या रखा हूं, क्योंकि मैं एक ऐसा बैच बनाना चाह रहा था जिसमें neet वाले बच्चे पढ़े तो बहुत ही अच्छा रैंक से पास करे, JEE वाले बच्चे पढ़े तो वो भी टॉप रैंक से एग्जाम क्वालिफाई करे। तो मैंने इसका नाम ही रख दिया young genius batch. अब ये young genius batch किसके लिए है, जरा समझने की कोशिश करो। ये young genius batch है हमारे Dropper वाले बच्चे के लिए, जो किसी भी वजह से एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाए, जो भी ड्रॉपर्स वाले बच्चे हैं उसके लिए मैंने रखा है ये स्पेशल बैच। और दूसरी बात, मैं सबसे इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना। ये बैच स्पेशली ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी है। अब क्या होता है, गौर से सुनना, गौर से सुनना मेरे बच्चे, गौर से। जब बच्चे ट्वेल्थ में आए तो यार इलेवेंथ तो भूल चुका है, लेकिन मैं जानता हूं कि 50% के आसपास तो इलेवेंथ ही पूछने हैं। हम कैसे क्वालिफाई करेंगे jha sir, हम कैसे क्वालिफाई करेंगे? जी हाँ दोस्तों, आपके साथ देने के लिए आपका अपना jha sir आ चुका है। अब तो हर पल आपके साथ रहूंगा, हर वक्त आपके साथ रहूंगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं कुछ इस प्रकार से शेड्यूल को बनाया जिससे कि प्लस टू वाले बच्चे भी और Dropper वाले बच्चे को भी कंप्लीटली, कंप्लीटली 6 से 7 महीने के अंदर में कंप्लीटली सिलेबस को खत्म भी करेंगे, रिवाइज भी करेंगे, फुल्ली टेस्ट से सिलेबस बनाएंगे और याद रखना वन टू वन डॉट्स भी लेंगे।
आपके कोई भी डाउट्स होगा, चाहे किसी भी समय डाउट्स होगा, हम आपके सामने हाजिर हो जाएंगे। चाहे जैसे भी डाउट्स बताएं, चाहे जूम पे बताएं, यूट्यूब पे बताओ या जैसे भी बताओ मेरे बच्चे, हम आपके एक एक पर्सनली डाउट्स बताएंगे, चाहे TELEGRAM CHANNEL पे बताओ, चाहे व्हाट्सएप पे बताओ, मैं एक एक बच्चे को, एक एक बच्चे को इंडिविजुअली डाउट्स ही बताऊंगा। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप बस घर बैठो और सिलेक्शन का इंतजार करो। अगला साल सिलेक्शन आपका होना ही है, होना ही होना है। क्योंकि फिजिक्स सिलेक्शन रोकता था, अब तो मैं क्रैश कोर्स करने के लिए नहीं आया, अब तो भैया फुल एंड फाइनल बात करूंगा मैं आपसे, पूरे फुल एंड फाइनल बात करूंगा। तो चलिए हमारा क्या स्ट्रेटजी होगा, आइए पहले स्ट्रेटजी को देखते हैं, क्या-क्या शेड्यूल बनाया जाएगा और देखेंगे क्या-क्या होता है। उसके बाद हम फिर आगे बात करेंगे कि क्या-क्या सिस्टम बनेगा, कैसे कैसे आपको पढ़ना है। चलिए पहले स्ट्रेटजी को हम देखते हैं एक बार। तो हमारा स्ट्रेटजी क्या रहेगा इस सेशन में बच्चों, इस-, इसमें सबसे पहले हमने रखा नाम डिटेल्ड सिलेबस। बच्चों तो सबसे पहले मैंने नाम रखा डिटेल्ड सिलेबस। अब सबसे बड़ी बात होता है कि यार हम सिलेबस को कैसे कवर करें। हर बच्चे के मन में सिर्फ एक बात आता है, सिर्फ और सिर्फ एक बात आता है कि यार जनवरी में तो मेरा जेईई मेन का एग्जाम है। कई बच्चे सोच में पड़ गए हैं कि यार दिसंबर तक अगर हमारा सिलेबस नहीं होगा तो हम कैसे एग्जाम क्वालिफाई करेंगे। मैंने एक ऐसा सिस्टम बनाया, एक ऐसा सिस्टम बनाया कि छह महीने के अंदर में सिलेबस खत्म। एक ऐसा सिस्टम बनाया कि हर दिन, हर दिन वीडियो मिलेंगे, हर दिन वीडियो मिलेंगे मेरे बच्चे, सुनिए, ध्यान सुनिए मैं क्या बोल रहा हूं, हर दिन वीडियो मिलेंगे। अब किस तरीके से मैंने वीडियो को सजाया, किस तरीके से मैं बताया, जरा समझने की कोशिश करो। मैंने कुछ ऐसे प्लान किया कि भाई सिलेबस के जो वीडियोज है उसको दो तरीके से बांट दिया जाए। जो प्लस वन सिलेबस के वीडियोज हैं और जो प्लस टू के सिलेबस के वीडियोज हैं, अगर उसको अलग-अलग हम दिन भेजाए तो बच्चा पढ़ नहीं पाएगा। एक बच्चा स्ट्रांग तभी होगा जब उसका प्लस वन जितना तैयार होगा उतना ही प्लस टू तैयार होगा। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि हर दिन हमारे बच्चे को प्लस वन का भी वीडियो तैयार हो जाए और प्लस टू का भी वीडियो तैयार हो जाए। तो मैंने कुछ ऐसा सिस्टम बनाया कि मैं पूरे वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया कि एक वीडियो आपको मॉर्निंग शिफ्ट में मिला करेगा और एक वीडियो इवनिंग शिफ्ट में मिलेगा। मान लो मॉर्निंग शिफ्ट में मैंने अलॉट किया है प्लस टू के वीडियो को, तो इवनिंग शिफ्ट में अलॉट करूंगा प्लस वन के वीडियो को।
लेकिन ध्यान दें कि ये जो वीडियोस होंगे, ये जो वीडियोज होंगे वो कंप्लीटली का कंप्लीटली, कंप्लीटली का कंप्लीटली सिर्फ young genius batch के लिए होगा, ये प्लस वन बैच के लिए नहीं होगा, क्योंकि प्लस वन बैच के लिए ऑलरेडी मैं अल्फा बैच अनाउंस कर चुका हूं। उसके पढ़ाने का मेरा स्ट्रेटजी टोटली अलग होगा। ये स्ट्रेटजी सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ प्लस टू वाले बच्चों के लिए है और Dropper वाले बच्चों के लिए है। तो चलिए पहले हम देखते हैं कि कैसे सिलेबस को डिजाइन मैंने किया होगा। तो जरा बच्चों देखो ध्यान से, हमने पूरे सिलेबस को कुछ ऐसे डिवाइड किया, जैसे सेक्शन ए, सेक्शन ए जरा समझना, सेक्शन ए हमारा शुरू होगा फर्स्ट जून को और एंड करेगा थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 को। मतलब मेरे कहने का कि दो मंथ का सिलेबस है। अब हमने इस पूरे सिलेबस को कैसे बनाया, जरा ध्यान देना। इसमें मैंने दो सेक्शन बांटा, कुछ प्लस वन के भी सिलेबस को रखा और कुछ प्लस टू के भी सिलेबस को रखा। प्लस के बाद प्लस वन वाले सिलेबस में laws of motion, friction, vector, kinematics, centre of mass, work power energy और सर्कुलर मोशन। मतलब दो महीने के अंदर में, दो महीने के अंदर में प्लस वन से रिलेटेड इतने सिलेबस को कवर करना होगा। और इसी दो महीने के अंदर ऑप्टिक्स और मॉडर्न फिजिक्स को भी हमें फाइनल कर लेना होगा। याद रखें प्लस टू वाले बच्चे, याद रखें आपका बोर्ड एग्जाम में 35 मार्क्स का तो बस यही रहेगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि बोर्ड वाले जो बच्चे इसमें इस वीडियो को पढ़ने की कोशिश करेंगे तो दो महीने के अंदर में 35 मार्क्स का जो बोर्ड का स्कोर होगा वो भी फाइनल होगा। अरे भैया जो NEET में क्वालिफाई होना है तो हो गए, होके ही रहेगा। जो JEE एग्जाम क्वालिफाई करना है वो तो हो के रहेगा। लेकिन जरा देखो, मैंने दो महीने के अंदर में आपकी आधी फिजिक्स भी खत्म कर दिया, प्लस टू की आधी फिजिक्स खत्म। समझने की कोशिश करो। तो ये शुरू होगा फर्स्ट जून को और एंड करेगा थर्टी फर्स्ट जुलाई को। अब इसमें मैं क्या करूंगा, जैसे मान लो मॉर्निंग शिफ्ट में मैं भेज देता हूं इलेवेंथ के सिलेबस को, जैसे आठ बजे के आसपास मैं मॉर्निंग में हर दिन भेजूंगा, आठ बजे या नौ बजे एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा मान लो प्लस वन का, तो शाम के छह बजे या सात बजे प्लस टू का एक ऑप्टिक्स का वीडियो रहेगा, मतलब इस सेक्शन का एक वीडियो रहेगा। या ऐसा भी हो सकता है कि प्लस टू का वीडियो मैं मॉर्निंग में भेजूं तो इवनिंग में आपको इस टॉपिक का वीडियो मिल जाएगा। लेकिन ये पैरेलल चलते रहेंगे और हर दिन मेरे बच्चे वीडियो मिलेगा, हर दिन। मतलब मेरे कहने का मतलब समझो, मेरे कहने का मतलब समझो, मेरे कहने का मतलब यह है कि आपको एग्जैक्टली एहसास हो, एग्जैक्टली फील हो कि आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हो, आपको एग्जैक्टली फील हो कि आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हो। आप ये मत सोच लेना कि मैं ऑनलाइन क्लास में बैठा हूं। मेरे बच्चे याद रखना, ये सीरीज उसके लिए स्टार्ट है ध्यान देना, ये सीरीज उसके लिए स्टार्ट है जो पैसे की वजह से पढ़ नहीं पा रहे। एक बड़े कोचिंग जाता है बच्चा, इतना पैसे माँगता है, कहां से वो गरीब किसान देगा? जिसके फादर मजदूरी करते हैं वो लाखों लाखों रुपए कहां से लाएंगे मेरे बच्चे? मैंने ये वीडियो सीरीज उसके लिए स्टार्ट किया ताकि वो भी आगे बढ़ सके। बच्चे चल तो गए बड़े बड़े कोचिंग, समझ में तो कुछ आता ही नहीं है। स्टार्टिंग के एक आध महीना तो समझ में आया, उसके बाद टाइम टाइम फिस। क्यों? क्योंकि हर टीचर्स को कुछ ही चैप्टर्स आते हैं। ये पूरे इंडिया की कहानी है, पूरे इंडिया की कहानी है, समझ लो। कुछ चैप्टर्स तो बच्चों को सिखाया जाता है, उसके बाद टाइम टाइम फिस। आप चिंता ना करो, आपका jha sir, आपका jha sir आपको पूरे सेशन आपको साथ देने के लिए तैयार है। अगर फिजिक्स में 4 नंबर कटने नहीं देंगे, वो क्रैश कोर्स था, उसमें तो बस जो स्टडी वीडियो, वीडियो दिया था या जो कुछ वीडियोस प्रोवाइड किया था 10-12 वीडियो, उससे आपने देखा कितना पूछा था और कितना पूछा था ये आपको भी पता होगा। और मैं आपको एक पिछले वीडियो बना के भी दिया था, एग्जैक्टली के एग्जैक्टली वही क्वेश्चन आए थे। लेकिन जरा सोचो कि अगर आप पूरे सेशन आप हमसे पढ़ लोगे तो क्या होगा, तुम समझ पा रहे हो? औकात होगा किसी क्वेश्चन का 4 नंबर का कट जाए तुम्हारे, ना औकात जेई एडवांस का है, ना औकात जेईई मेन का है, और नीट का तो औकात है ही नहीं। याद रखना मेरे बच्चे, इसलिए इस सीरीज का नाम ही रखा, इस सीरीज का नाम ही रखा मेरे बच्चे, देखो क्या नाम रखा, young genius सीरीज। जो बच्चा इस सीरीज में जुड़ा वो जीनियस कहलाएंगे, जीनियस। मेरे पढ़ाए हुए बच्चे जीनियस ही रहते हैं, क्योंकि मैंने ऐसा माहौल तैयार किया है। ऑफलाइन में भी मेरा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि मैं हर बच-, हर वक्त बच्चे को जीनियस बनाने की कोशिश करता हूं। हम ऐसा माहौल आपको देंगे कि आपको कुछ भी एक्स्ट्रा इधर उधर के काम आप कर ही नहीं पाओगे। तो जरा समझना, ये हमारा स्ट्रेटजी होगा, ये हमारा स्ट्रेटजी होगा सेक्शन ए में ऐसे, फिर सेक्शन बी में बच्चों 1 अगस्त से स्टार्ट होगा और 30 सितंबर तक चलेगा। इसमें भी हमने कुछ सिलेबस को रखा, collision, momentum, rotational motion, SHM और वेव्स, और इधर हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और कैपेसिटर को रखा। मतलब पैटर्न वही रहेगा, सिलेबस ये रहा। इसका भी मैंने टाइम रखा 2 मंथ या 8 वीक। अब हम सेक्शन सी में मैंने रख दिया हीट एंड थर्मोडायनामिक्स, ये बड़ा सेक्शन आप जानते हो, और ग्रेविटेशन, और उधर से रख दिया मैंने मैग्नेटिज्म, ईएमआई, एसी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जैसे कि आप बच्चों जानते हो, जैसे कि बच्चे आप जानते हो, बहुत अच्छे से जानते हो बच्चे कि ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। इसका भी मैंने अलॉटमेंट किया है 2 महीने का या 8 वीक का।
फिर बात आता है फ्लूइड मैकेनिक्स का। अब जरा देखिएगा ध्यान से, प्लस टू के सारे सिलेबस निपट चुके हैं और प्लस वन में बचे हैं कुछ chapters, fluid mechanics, units and dimension और एरर और मेजरमेंट। ये शुरू होगा 1 दिसंबर को और खत्म होगा 20 दिसंबर को। मेरे कहने का मतलब आप समझें कि 20 दिसंबर तक आपका पूरा का पूरा सीरीज खत्म हो जाएगा, कंप्लीटली सीरीज खत्म हो जाएगा सिलेबस वाइज। और प्लस टू का सिलेबस की अगर हम बात करें तो प्लस टू का सिलेबस हम खत्म कर देंगे थर्टीएथ ऑफ नवंबर 2024 तक। आपका प्लस टू का भी कंप्लीटली सिलेबस खत्म हो गया है और जो थोड़े बहुत प्लस वन का बचा हुआ था उसको मैं दिसंबर मंथ में ले गया, फ्लूइड मैकेनिक्स, यूनिट डायमेंशन और एरर मेजरमेंट को। तो ये हमारी स्ट्रेटजी है सिलेबस खत्म करने के मामले में। अब मैटर बनता है, अब मैटर बनता है बच्चों, जरा देखिएगा ध्यान से कि डिटेल सिलेबस तो हमने बता दिया। अब मैटर बनता है मेरे बच्चे कि सर नोट्स क्या रहेगा, कैसे नोट्स बनाया जाएगा, कैसे नोट्स बनाया जाएगा सर। तो जरा ध्यान से सुनना कि नोट्स बनाने का भी कुछ तरीका होगा हमारे पास, हम कैसे नोट्स के बारे में सोचें, जरा ध्यान से देखिएगा। इसके लिए मैंने एक चार्ट बनाया है, आप इसको थोड़ा समझने की कोशिश करिए। अब जब भी, हाँ, नोट्स को पढ़ें, मतलब जो मैंने क्लास में पढ़ाया, जो मैंने क्लास में हर दिन वीडियो आया, उसको कुछ इस प्रकार बनाओ कि आपका इंडेक्स होना बहुत जरूरी है नोट्स में। इंडेक्स के साथ साथ जो क्लास नोट्स बहुत ही फेयर होना चाहिए ताकि रिवाइज के वक्त हमें दिक्कत ना हो। याद रखना, जिस बच्चे का क्लास नोट्स जितना ज़्यादा अच्छा होता है वो उतना ही स्ट्रांग तरीके से उसका सिलेक्शन होता है, क्योंकि एग्जाम में हमारे क्लास नोट्स बहुत मायने रखते हैं। याद रखिएगा, उस क्लास नोट्स में से आप शॉर्ट नोट्स बनाने की कोशिश करिए कि आप शॉर्ट नोट्स से ध्यान रखिए कि उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। वो एक शॉर्ट नोट्स बना करके आप ऐसा बनाइए कि वो हर वक्त आपके पास रहे वो शॉर्ट नोट्स, ताकि बार-बार उसको रिवाइज करते रहो और उसको एनालाइज करते रहो। मतलब जस्ट लाइक आप पॉकेट डिक्शनरी की तरह रखिएगा उसको और उसमें बना बना करके चीज़ों को ऐड करते रहिए। फिर हमें उसी में मैंने कहा फार्मूला किट उसमें रखिए और उस शॉर्ट नोट्स में आपको ये चीज जरूर ऐड करना है कि मिसकंसेप्शन के जो पॉइंट्स थे, जो मिसकंसेप्शन के पॉइंट्स थे, उस सारे मिसकंसेप्शन के पॉइंट्स उसमें ऐड होनी चाहिए। ये जरूर याद रखिएगा। नोट्स अगर आप इस प्रकार बनाते हैं तो आप यकीन मानिए आपका, आ, जो लेवल ऑफ थिंकिंग होगा वो बिल्कुल बदल जाएगा। कई बार ऐसा क्या होता है मेरे बच्चे, हम कितने बार उसी चीज को बार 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 गलत करते जा रहे हैं, गलत करते जा रहे हैं। यार मुझे एहसास ही नहीं है कि हम गलत कर क्या रहे हैं।
अगर हमें ये पता हो रहा कि मैं बार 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 क्या चीज़ गलत कर रहा हूँ और उस मिसकंसेप्शन वाले पॉइंट्स को बार बार अगर हम उसको देखते रहें तो अगले टेस्ट में, अगले टेस्ट में, अगली बार जब क्वेश्चन करेंगे तो गलतियां हो नहीं सकता। इस प्रकार से आप नोट्स को बनाने की कोशिश करिए और मैं आपको इस प्रकार से नोट्स आपसे बनवाऊंगा, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट आप देखिएगा, यहाँ पर मैं चार्ट में एक बात और, अ, चर्चा किया था बुक्स का। अब बुक्स के बारे में भी थोड़ा ख्याल रखिए। बच्चे पूछते हैं हमसे, सर हमें बुक्स कौन सा करना है, तो बच्चों याद रखना आपको कोई बुक्स करने की जरूरत नहीं है। आपके लिए एक स्पेशल, स्पेशल दस हजार प्रॉब्लम का एक सेट बनाया मैंने, दस हजार कॉन्सेप्ट का एक सेट बनाया मैंने, जो आपको PDF के रूप में TELEGRAM CHANNEL पर जब आप ज्वाइन करोगे, TELEGRAM CHANNEL free of cost रहेगा ये पूरे सेशन, तो आपको TELEGRAM CHANNEL पर वो से वो आपको PDF मिलेगा और आपको उसमें से पूरे के पूरे करने होंगे बुक्स में। और तो बुक्स आपको कोई एक्स्ट्रा लेने की जरूरत नहीं है, कोई भी नहीं, कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। पूरे के पूरे एनसीईआरटी के लाइन बाय लाइन मैंने उसमें कवर कर रखा है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। मतलब कहता है ना, कुछ बच्चे कहते हैं कि एनसीईआरटी करना जरूरी है क्या सर? अरे बच्चे, सारा का सारा मैंने एक एक चीज को कॉपी कर दिया है, एक एक पॉइंट्स उठा करके उसको इतना ही लॉन्ग कर दिया है, वो कुछ करने की जरूरत नहीं है। वो नोट्स कर लो और मेरा डीपीपी कर लो। ओपनली बोल रहा हूं, है औकात एग्जाम की तो उसमें से बाहर पूछ के दिखा दे ओपन। फिर अगला पॉइंट उठता है कि डीपीपीज। अब वो डीपीपीज में हर दिन साठ से लेकर अस्सी क्वेश्चन, अ, TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करूंगा और जो मेरा ऐप आपको मिलने वाला है कुछ ही दिनों में मैं ऐप, ऐप भी लॉन्च करूंगा। तो अभी इस, आ, मैंने ऐप लॉन्च नहीं किया है, आपको ऐप मिलेगा तो उस ऐप में आपको ये क्वेश्चंस हर दिन मिलते रहेगा, साठ से अस्सी क्वेश्चंस, ठीक है बच्चों। तो वो क्वेश्चंस आप करोगे और उस क्वेश्चन का फीडबैक भी हमें मिलेगा, आ, कि आपने क्या सही क्या गलत किया। वो ऐप के माध्यम से मैं देखते रहूंगा कि जब आप उसको अटेम्प्ट लोगे तो मेरे पास सारा इन्फॉर्मेशन आ जाएगा कि बच्चे कैसे कैसे सही किए हैं या गलत किए हैं, एक एक पॉइंट हमें समझ में आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद रिवीजन की बात उठता है कि हमारा रिवीजन कैसे होना चाहिए, सिलेबस में कैसे कैसे रिवीजन करना होगा। चलिए एक बार रिवीजन को हम देखते हैं। रिवीजन के लिए एक बहुत अच्छा चार्ट बनाया था मैंने। और देखिए आप क्या करो, आप देखो एक बात बताता हूँ, फिजिक्स को कम से कम ढाई घंटे का टाइम दो। अगर आपका फिजिक्स कमजोर है तो ढाई घंटे दो, और अगर आपका फिजिक्स ठीक ठाक है तो दो घंटे दो। तो ढाई घंटे में बच्चों कम से कम 45 मिनट्स ऐसे करना जो मैं आपको बोलता हूँ। 45 मिनट्स ऐसे ही करना है जो मैं आपको बोल रहा हूँ। हर 15 मिनट, हर, हर दिन 15 मिनट बच्चे, ठीक है। आप पिछले जो डीपीपी के बेस्ट प्रॉब्लम है उसको बार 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 रिवाइज करते रहो, क्योंकि वही questions data to data to data same आने के चांसेस होते हैं। तो अगर आप उसको बार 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 करते रहोगे तो क्वेश्चंस के आंसर तक याद हो जाएंगे। तो कम से कम वहां जब एग्जाम में बैठोगे तो मुझे क्वेश्चंस करने की जरूरत तो नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए मैंने कहा कि हर दिन जो, आ, बेस्ट डीपीपीज के प्रॉब्लम होंगे उसको रिवाइज करना। उसके बाद मैंने कहा कि डेली 15 मिनट रिवाइज करो, फार्मूला और कॉन्सेप्ट, जो पिछले फार्मूला और कॉन्सेप्ट थे उसको रिवीजन करते रहो बार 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 बार। देखो दिक्कत क्या होता है, जरा ध्यान सुनो। जेई वाले बच्चे में ये खास करके प्रॉब्लम होता है कि उसे बच्चे से याद नहीं होता। नीट वाले बच्चे तो याद कर लेते हैं, जेई वाले बच्चे से याद नहीं होता। तो ध्यान देना, अगर तुम्हें शॉर्ट टेक्निक्स और कॉन्सेप्ट्स का जो फार्मूला बना है वो अगर आपको हर वक्त याद रहेगा तो क्वेश्चन मुझे डिराइव नहीं करना पड़ेगा, फटाफट फटाफट यूं कम से कम समय में बनते चले जाएंगे। अब देखो, अगर तुम्हें डिराइव करने की आदत होगा तो उस क्वेश्चन को तुम मान के चलो अगर तीन मिनट में बनाते हो, दो मिनट में बनाते हो, तो अगर तुम्हें फार्मूला याद होगा, टेक्निक याद होगा, तो याद रखो बच्चे तुम उसको दस से बीस सेकंड में बना लोगे। तो मैं इसीलिए कहता हूं कि हर पंद्रह मिनट, हर दिन पंद्रह मिनट मेरे बच्चे फार्मूला और कॉन्सेप्ट को रिवाइज करने पर टाइम दो। उसके बाद मैंने कहा कि हर दिन पंद्रह मिनट, हर दिन पंद्रह मिनट रेगुलर मिसकंसेप्शन के जो पॉइंट्स थे, जो आपने किट बनाया था, ठीक है, जो आपने बनाया था ना किट, याद करो मैंने बोला था मैं किट बनाने के लिए, इसमें छोटे छोटे जो मिसकंसेप्शन हुए हैं उसको इकट्ठा लिखने के लिए, तो उसको लिखो और उसको बार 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 पलटते रहो ताकि आपको कुछ याद भी नहीं करना पड़ेगा और याद भी हो जाएगा। तो ये हमारा रिवीजन का सीरीज होगा, ये रिवीजन का सेशन रहेगा, ऐसे हम रिवीजन करवाएंगे आपसे। अच्छा, रिवीजन के दूसरे तरीका भी बताता हूँ। हम बीस दिसंबर के बाद जब सिलेबस खत्म हो जाएगा तो इक्कीस दिसंबर से लेकर लगातार एक महीना तक आपका रिवीजन ही रिवीजन करवाएंगे, फुल सिलेबस का रिवीजन करवाएंगे। और उसके साथ ही मैं आपको एक और बात बताता हूं कि एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस से आ, आपका ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज शुरू होगा, जो पूरे इंडिया लेवल पे टेस्ट होगा। इसमें इसमें पूरे इंडिया लेवल पे आपकी रैंकिंग क्या होगा ये आपको पता लग जाएगा। तो आपको चिंता नहीं करना, आपको कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है कहीं पर भी। हर जगह के टेस्ट सीरीज से बेस्ट टेस्ट सीरीज हमारा टेस्ट सीरीज होगा, आप यकीन मानो। और ऐसा टेस्ट सीरीज बना के दूंगा आप लोगों को, ऐसा टेस्ट सीरीज बना के दूंगा, ऐसे रिसर्च टीम हमारे पास है, ऐसा टेस्ट सीरीज बना के दूंगा मेरे बच्चे, जो जिस टेस्ट सीरीज से एग्जैक्ट के एग्जैक्ट क्वेश्चन आपको नीट में दिख जाएंगे, आपको जेई एग्जाम में दिख जाएंगे। तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपको टेस्ट सीरीज को के पैसे किसी और कोचिंगों में प्रोवाइड नहीं करना, किसी और कोचिंग को नहीं देना यार, ठीक है। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मैं वो भी चीज़ प्रोवाइड करवाऊंगा। अच्छा, तो ये तो हमारा पूरा प्लानिंग हो गया बच्चों। इसमें एक दो बातें आपको और समझाना था कि ये मेरा टेस्ट शेड्यूल रहेगा। अच्छा, टेस्ट शेड्यूल में मैंने एक बात आपको और बताना चाहता हूँ कि हर वीक आपको एक टेस्ट टेस्ट होगा, या तो सैटरडे को या संडे को। मान लो संडे को टेस्ट होता है तो जो टेस्ट होगा अभी स्टार्टिंग में तो टेलीग्राम पे रखूंगा टेस्ट, लेकिन बाद में आपको ऐप पे टेस्ट कर दूंगा। तो जो टेस्ट होगा तो संडे को हम लाइव एक दिन, वीक में एक दिन आप लोगों के साथ लाइव भी रहेंगे और आप लोगों से आ, बिल्कुल फेस टू फेस बात भी करेंगे। जो भी आपको प्रॉब्लम्स होगा, जो भी चीज़ें दिक्कतें होगी, आपको उस दिन आपको पूरे टेस्ट को हम डिस्कस भी करवाएंगे, पूरे प्रॉपर वे में डिस्कस करवाएंगे। तो ये हमारा टेस्ट शेड्यूल रहेगा।
उसमें जो भी अच्छा डाउट्स की बात अगर करें तो डाउट्स के लिए आपको हर कभी भी आपका टाइम फ्री है। हाँ, अगर मैं अवेलेबल हूँ बच्चे, मैं क्योंकि ऑफलाइन भी क्लासेस होते हैं, तो अगर मैं अवेलेबल हूँ तो आपको हर वक्त मैं आपके लिए डाउट्स लेकर के बैठा हूँ। ये कभी भी डाउट्स पूछो, कोई दिक्कत नहीं है। आप मुझे मैसेज कर दो, डाउट्स भेज दो, जैसे ही मेरे को टाइम मिलता है तो मैं आपको TELEGRAM CHANNEL पे या WhatsApp channel पे, या मुझे ऐसा लगेगा कि नहीं ये TELEGRAM CHANNEL पे या व्हाट्सएप पे PDF के रूप में बच्चा समझ नहीं पा रहा है, तो मैं आपको लाइव आकर के, प्राइवेट लाइव आकर के एक एक डाउट्स को क्लियर करूंगा। तो आप चिंता ना करो मेरे बच्चे, मैं आपके साथ बैठा हूँ, मैं आपके साथ हूँ। मैं एक महीना लेट ज़रूर हुआ हूँ, क्योंकि मैं इसलिए लेट हुआ था क्योंकि मैं चाहता था कि Dropper और प्लस टू दोनों इकट्ठा पढ़े, ठीक है। और Dropper वाले बच्चे का माइंड सेट नहीं था, क्योंकि वो भी अभी एग्ज़ाम दिया था, एग्ज़ाम भी खराब हुआ, तो बच्चे परेशानी में, परेशानी में रहे कि अब क्या करूं, नहीं करूं, क्या करूं, नहीं करूं। तो फिर मैंने सोचा कुछ दिन बच्चे को रेस्ट करने दो, एक फ्रेश माइंड से अच्छे से पढ़ाई करेंगे। इसलिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन थोड़ा सा लेट ज़रूर हुआ, लेकिन सिलेबस तो सबसे पहले हम ही ख़त्म कर रहे हैं। बोलो है कि नहीं मेरे बच्चे? अब चिंता ना करो, प्रॉपर का प्रॉपर वे हम बता चुके हैं। अच्छा, उसके बाद टेस्ट सीरीज के बारे में भी हम बता ही दिए। तो एक बार दोबारा मैं फिर से अनाउंसमेंट करने जा रहा हूं कि आपके लिए, आपके लिए नया सीरीज लॉन्च हो गया, young genius series, जिसका पहला क्लास 1 जून को होने वाला है। मेरे बच्चे, 1 जून से हर दिन हम आपके साथ हैं, साथ रहेंगे और साथ थे भी, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो मिलते हैं बच्चों एक ज-, 1 जून को। जय हिंद बच्चों।